UPSC सीएससी 2019 के सी सेट में क्वेश्चन है। क्वेश्चन को देखिए, किसी सम्मेलन में कुल 100 प्रतिभागियों में से 70 भारतीय हैं। देखिए 100 लोग हैं, उसमें से कह रहा है कि 70 जो हैं वो भारतीय हैं। कौन है? भारतीय। यदि कुल प्रतिभागियों, मतलब इन जो 100 की बात बोल रहा है, में से 60 शाकाहारी हैं, इनमें से मान लेते हैं कि 60 जो है वो शाकाहारी हैं, तो निम्नलिखित कथनों में कौन सा सही है? ये क्वेश्चन पूछा है, दो स्टेटमेंट दिए हैं, दोनों में से कौन सा सही है ये बताना है। पहला स्टेटमेंट क्या कह रहा है, कम से कम 30 भारतीय जो हैं वो शाकाहारी हैं। अब देखिए यहाँ पे बोला है कि 30 भारतीय शाकाहारी हैं, तो यहाँ पे हमें पता है कि 100 में से 60 जो है वो शाकाहारी है, तो 40 जो है वो मांसाहारी होंगे, राइट। अब इन 70 भारतीयों में से अगर हम मान लेते हैं कि जितने भी 40 मांसाहारी हैं वो इसमें आ रहे हैं, मान लेते हैं ऐसा मान रहे हैं, है ना, 40 जो है वो मांसाहारी हैं, तो बचे कितने, 70 माइनस 40 अगर हम करेंगे तो बचते हैं 30। ये जो 30 हैं वो शाकाहारी हो जाएंगे, तो पहला स्टेटमेंट हमारा सही हो जाएगा। दूसरा देखते हैं, दूसरा में क्या कहा है, कम से कम 10 भारतीय प्रतिभागी मांसाहारी हैं। अगर इन 70 भारतीयों में से पूरे के पूरे 60 जो हैं वो शाकाहारी हैं, तो 10 तो बचेंगे ही आखिर, जो कि मांसाहारी में आएंगे, है ना। तो दूसरा स्टेटमेंट भी सही हो जाएगा। उस हिसाब से अगर हम ऑप्शन देखें तो हमारा सी दोनों एक और दो सही होगा। ऐसे ही और भी वीडियोस के लिए मेरे साथ जुड़े रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में।